हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आवर चैनल आज यूपी ट्रिपल लसी पीट का रेजल्ट के बारे में एक अपडेट आया था उसी अपडेट को देने के लिए मैंने एक वीडियो बना लिया आज तो आज का उसका रेजल्ट को लेके बहुत वड़ा अपडेट आया है आप 29 जनवरी 11-12 एम 11 बसकर 12 मिनिट में आपका अपडेट आया था उसी अपडेट को आपके पास पहुंचने के लिए बस यह वीडियो बना रही हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक पर डायरेक्ट चलते हैं अगर चैनल में अभी न्यूँ हो तो प्लीज सस्क्राइ आउट हुआ है या फिर कब आउट होगा और उसका कॉट आफ कितना आ जाएगा कॉट आफ मार्च डेट उसके बारे में डिटेल्स इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका जो पीएट एक्जाम हुआ था वह कंड़क्ट हुआ था 28 औ यहां पर देख लिए थे तो यहां पर देख लिजिये तो यहां पर देख लिजिये The official have successfully conducted the UPلفal PET exam 2023 on october 28 and 29 L bolds of candidates who appeared for the exam eagerly waited the loop triple a say.gov.in As for past lence it is expected to be released by the month of January 2024 but there has yet to be an official confirmation regarding the exact date and time that means january की last तक मतलब आज 29 है 29 january है दो दिन के अंदर ही आपका result आने का बहुत ही expectation है january last तक आज आएगा आपका answer मतलब result we will notify you as soon as official make an any announcement regarding the UPSSCP8 2023 result उसका result जो तो यहां पर देख लिजिए इवेंट हुआ था और यहां पर important dates registration date था August 1st route 30 था और admit card October 19 में release हुआ था exam date October 28 to 29 दो दिन था और उसका answer की नवेंबर 2023 में आ गया था UPSSCP8 result release date यहां पर दिया गया है जनवारी 2024 tentative है यह perfect नहीं है यह tentative है और यह final नहीं है और जनवारी लास्ट तक आपका आने का बहुत चांस है result तो आप इस चैनल के साथ जूड़ी रही है result आते ही आपको information दिया जाएगा वीडियो के माध्यम से तो उसका देख लेते हैं next क्या है तो result आने के बाद उसको check कैसे करोगे step to check up p8 result 2023 at upshsc.government.in open declaration of the result the test takers can follow the steps given below to view the result result देखने के लिए आपको यह step को follow करना पड़ेगा इसी step के जड़िए आपको आपका result मिल जाएगा तो यह step को follow करना आपके लिए बहुत ही important है navigate to the official website of the उतरप्रदेश subordinate services selection commission at upshsc.government.in इसी website पर आपको जाना है उसके बाद next step क्या करना है on the home page candidates need to go to the result आप उसके result आप जहां पर होगा उसी result आप पर जाना है उसके बाद next step होगा select the up preliminary eligibility test result 2023 इस option पर जाना है आपको up preliminary eligibility test result 2023 इस option पर आपको जाना है उसके बाद step 4 पर key in your details like the registration number आपको registration number देना है data about देना है और capture एक था capture को भी देना होगा और उसके बाद submit करना पड़ेगा और step 5 में your up triple sccpate result pdf will be displayed on the screen उसके बाद आपको उसका जो pdf file है आपको screen में दिखाई देगा carefully review it इसको बस देखना है आराम से उसके बाद step 6 में क्या करना है download the up page result by choosing the downloading download option on the same page उसके बाद जो download option होगा उसी download option को क्लिक करने के बाद आपका जो pdf जो है वो download हो जाएगा तो यह था आपका जो update और cut up के बारे में भी कुछ है आपको मैं दिखा दी हूँ इसी update के साथ और एक यूपी यूपी ट्रिपल सी पीर्ट एक्सपेक्टेड कॉट अफ 2023 का भी एक आया था उसको भी मैं आपको अपडेट कर देते हूं यूपी ट्रिपल सी बेट रजल्ट लिंक विल सुन भी एक्टिवेटेड अन्ट ओफिसेल वेबसाइड ओफिसेल वेबसाइड में बहुत जल्द आपका रजल्ट आने वाला है मिन्वाइल यू कें चेक आउट दो कैटेगरी वाइस कितना गया था टूटल वेकंसी कितना है डिफिकल्टी लेबल अब दे एक्जम एक्सेटर यह सब को कंसिडरिंग ओल दिस फैक्टर्स और फीडबैक रिसीड फ्रॉम टेस्ट आकर्स वी हाब ट्यावलेटर दा यू पी ट्रेपल सी पीएट एक्सपेक्टेड कोट और यहां पर देखिए यह वर में सेवेंटी वान तर सेवेंटी सिक्स तक जाएगा और जो सेवेंटी रीत जाएगा आनलिसेव तक बाद यह एक टेबल अबडेट हुआ है तो इसी टेबल को फॉलो करके एक जयाक ली तो नहीं आएगा तो इसका नियरलिएcur आपको अमें मिल 63-68 और एस्टी में 63-68 यह कट आफ आपका आएगा अनलेसिस के हिसाफ से तो इसी चैनल के साथ जोड़ी रहिए अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आपको इसी रिलेटेड बहुत सारा जनकर यह आपको मिलने वाला है थाइंक यू फॉर वाचिंग तिल लास्ट